Hi everyone, my name is Shivansh Bhasin and welcome back to First Investment. आज हम लोग बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पर हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का सेटअप क्या रह सकता है। कल है मंथली एक्सपायरी जून की एंड सॉरी मई की, तो हम लोगों को इस पे किस तरीके से सेटअप्स लेने हैं, किस तरीके से काम करना है, सारी बातें करेंगे इस वीडियो के अंदर। निफ्टी बैंक निफ्टी के प्योर सेटअप्स को समझेंगे और किस तरीके से ट्रेड लेकर चल सकते हैं। एक सेकेंड चीज मैं आप लोगों के साथ और शेयर करना चाह रहा हूँ, आप लोगों के माइंड में आ रही होगी ये बात कि सर आप, आप लाइव क्यों नहीं आए यूट्यूब के अंदर। सो, मैं आप लोगों के इसके डाउट का, इसके क्वेश्चन का आंसर दे देता हूं। तो जैसे कि मैं आप लोगों को अपने प्रीवियस वीडियोस पे रेगुलरली बोल रहा था एंड जब से मैंने लाइव सेशन स्टार्ट करा था, मैंने आप लोगों को बोला था गाइस कि अगर आप लोग ये चाहते हैं, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत से ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ। सो अगर आप कोई भी वीडियो में थाउजेंड लाइक्स लाते हैं, सो मैं आप लोगों के लिए ये सेशन कंटिन्यू रखूँगा। यस गाइस, मैंने वो वीडियो का वहाँ पर बना तो दिया था, बट जब मैंने सुबह उठ के देखा और मैंने देखा कि आप लोगों के थाउजेंड लाइक्स नहीं आए हैं, सो मैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड था। सो गाइस, अगर आप लोग चाहते हैं कि कल एक्सपायरी में मैं आप लोगों के साथ पूरे टाइम रहूँ और आप लोगों को ट्रेड करवाऊँ हर चीज़ में, सो आप लोग अगर इस वीडियो के अंदर थाउजेंड लाइक्स लेकर आते हैं, सो डेफिनेटली कल आप लोग मेरे साथ लाइव जुड़ेंगे यूट्यूब के अंदर। और अगर नहीं आ पाते हैं तो उसी तरह आज भी कल भी हम लोग लाइव नहीं कर पाएंगे, ठीक है। So don't worry, it's totally dependent on you guys, मेरे ऊपर कुछ नहीं है, सब आपके ऊपर डिपेंडेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं without any wasting time. So जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हम लोग अपने trading सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक की अगर मैं बात करूँ तो स्टॉक का नाम है बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस आप लोगों के सामने चार्ट्स विजिबल होगा, आप देख सकते हैं जो आपको लेफ्ट हैंड साइड में दिख रहा होगा एक लाइफ टाइम हाई बना है। यस गाइस, एक लाइफ टाइम हाई बना है, जो करंट जो प्राइस है फिफ्टी एट हंड्रेड रुपीज़ का। फिफ्टी एट हंड्रेड रुपीज़ पे एक लाइफ टाइम हाई बना है बजाज फाइनेंस का। उससे अगर मैं सारे हाइस को कनेक्ट करते हुए एक पर्पल लाइन को ड्रॉ कर रहा हूँ, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट टाइम यहाँ रेजिस्टेंस लिया एंड मल्टीपल बार इस रेंज के अंदर कंसोलिडेट करके इसने ब्रेकआउट दिया है आज के trading सेशन पे। आज के trading सेशन पे इसने एक क्लियर ब्रेकआउट दिया है, अपने एक रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन का एक ब्रेकआउट दिया है। प्लस अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक पैटर्न दिख रहा होगा। ये पैटर्न क्या है? ये पैटर्न आप देख रहे हैं, एक राउंडिंग बॉटम बना है, एक राउंडिंग बॉटम और उसका फिर एक हैंडल आपको देखने को मिल रहा है। यस गाइस, तो ये एक कप एंड हैंडल फॉर्मेशन बना है, एक कप एंड हैंडल फॉर्मेशन बना है एंड इसका एक क्लियर ब्रेकआउट देखने को मिला है। उसके अलावा एक cup and handle shorter time frame पे भी जरूर बना है। अगर आप देखेंगे, मैं थोड़ा सा जूम आपको यहाँ करके दिखाता हूँ, ये आप लोगों को मैं बना के दिखा देता हूँ, ठीक है।
सी आप ये देख पा रहे हैं, ये एक कप एंड हैंडल फॉर्मेशन और बना है, ये कप एंड ये कंसोलिडेशन इसका हैंडल है और आज की trading सेशन के अंदर इसका एक ब्रेकआउट देखने को मिला है। मैं करंट प्राइस की बात करूं तो करंट प्राइस ट्रेड कर रहा है बजाज फाइनेंस का 5773 का, 5773 पे ट्रेड कर रहा है। जैसे ये 5800 के ऊपर जाना स्टार्ट करेगा वहां पर एक high high life time high एक ब्रेक होगा एंड वहां पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों को देखने को मिल सकती है। अब मैं अगर बात करूं सर इसके टारगेट्स क्या हो सकते हैं, अगर लाइफ टाइम हाई को ब्रेक कर रही है तो उसकी अभी आपको चिंता नहीं करनी है, बट आप ये मान के चलेगा कि 100 पॉइंट्स तक की रैली भी बजाज फाइनेंस दे सकता है। सो इस पे आप अपनी वॉच लिस्ट पे ऐड कर सकते हैं। 5800 के ऊपर हमारा बाय सेटअप जनरेट होगा एंड ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 30-50 पॉइंट्स के आसपास मिले तो आप लोग अपनी प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। So let's move to our next stock. So बात करते हैं अपने सेकंड स्टॉक की। सेकंड स्टॉक है एफएल इंडिया। एफएल इंडिया पे भी मैं बाय करने की आप लोगों को सलाह दे रहा हूँ। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, सबसे पहले हम लोगों को एक अपमूव आते हुए देखने को मिली, उसके बाद ये एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करने लग गया। ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न को फॉर्म कर रहा था एंड अपने ब्रेकआउट की तैयारी कर रहा है। अब आपको यहाँ पर दो तीन चीज़ों की बात का नोट करना है। देखिएगा जो एक पर्पल कलर की लाइन है ये एक रेजिस्टेंस लाइन है। दूसरी बात, आप एक ये डॉटेड लाइंस देख रहे होंगे, ये जो डॉटेड लाइंस हैं ये एक सपोर्ट का काम कर रही हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं मल्टीपल सपोर्ट्स आपको देखने को मिल रहे होंगे और एक ब्लैक कलर की लाइन आपको इन बिटवीन दिख रही है, इसको मैं आप लोगों के लिए रेड कर देता हूं तो विजिबल हो जाए। ये रेड कलर की लाइन है एक बैरियर, बैरियर का काम कर रही है। ये क्या बता रही है, अगर रेड लाइन के नीचे है तो कंसोलिडेशन है, जैसी रेड लाइन के ऊपर आएगा एक शार्प रैली या अपमूव हम लोग देखने को मिल सकता है। अगर आपको मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं, ठीक है, हम थोड़ी बैक टेस्टिंग करते हैं। अगर आप इधर देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट टाइम इस रेंज पे अपने सपोर्ट पे आया, कोई बात नहीं। जैसे ही इसने रेड लाइन को क्रॉस करा एक शार्प अपमूव आई, अगेन नीचे आया, दोबारा इस लेवल पे आया, जैसे ही रेड लाइन को क्रॉस करा एक शार्प अपमूव हमें देखने को मिली है। सेम गोज विद हेयर, ये एक बार रेड लाइन के नीचे आया, जब ऊपर गया एक शार्प अपमूव देखने को मिली, ठीक है, मल्टीपल बार इधर ऐसा हुआ है, ठीक है। जब रेड लाइन के नीचे आता है तो कंसोलिडेट करता है and after that it gave a very good breakout. अब आप देख सकते हैं ये दोबारा इसी लेवल पे आ गया है, इसी लेवल पे इसने अपनी क्लोजिंग दी है। सो मैं करंट प्राइस की बात करूं तो करंट प्राइस ट्रेड कर रहा है एफएल का 5250 पे। यस गाइस, 5250 पे ट्रेड कर रहा है। आपको इस पे बाइंग बनानी है जब 15 मिनट की कैंडल 5260 के ऊपर क्लोज करती है, आप लोग अपनी एक बाइंग बना सकते हैं। इसके जो टारगेट्स हैं, अगर मैं टारगेट्स की आप लोगों को बात बताऊं तो टारगेट्स ऑलमोस्ट 5300 के हो सकते हैं और उससे भी ज़्यादा अबव टारगेट्स हो सकते हैं। सो फर्स्ट टारगेट हम मेन टारगेट 5300 रुपीज़ का मान के चल रहे हैं। सो अगर ये 5260 के ऊपर 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है, Yes guys, you can go for a buy in Affle India. So यहाँ पर आप लोगों को नाम भी विजिबल हो जाएगा कि मुझे बार बार रिपीट ना करना पड़े और आप लोग इजीली नोट कर पाए। ठीक है, let's move to our next stock. So हमारा थर्ड स्टॉक का नाम है टीवीएस मोटर। टीवीएस मोटर पे बाय करने की आप लोगों को सलाह दी जा रही है। आप लोगों को यहाँ पर पैटर्न से बिल्कुल क्लियर हो रहा होगा कि यहाँ पर भी एक कप एंड हैंडल फॉर्मेशन हो रखा है। कप एंड हैंडल फॉर्मेशन हो रखा है तो ये एक बुलिश कप एंड हैंडल है। एंड करंट प्राइस की बात करें तो वो ट्रेड कर रहा है सिक्स फिफ्टी रुपीज़ पे। ब्रेकआउट लेवल जो है वो सिक्स फिफ्टी टू रुपीज़ का है। सो, जैसे ही पंद्रह मिनट की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है सिक्स फिफ्टी टू रुपीज़ के ऊपर एक अच्छी मूवमेंट इस स्टॉक के अंदर भी हमें देखने को मिल सकती है। स्टॉक का नाम है टीवीएस मोटर्स और अगर इसके ऊपर जाता है तो दस से पंद्रह रुपए की मूवमेंट बहुत ईजिली ये पर्टिकुलर स्टॉक भी दे सकता है। यहाँ पर आप लोगों को वैसे भी विजिबल हो रहा है कि ये मल्टीपल रेजिस्टेंस थे एंड एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे ही अभी ये ट्रेड कर रहा है। अगर इस रेजिस्टेंस के ऊपर ही निकलना स्टार्ट करता है, एक अच्छी बाइंग हम लोगों को कल या परसों के trading सेशन के अंदर देखने को मिल सकती है। सो इसे अपनी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर डेफिनेटली मेंटेन करके रख सकते हैं। बात करें कि हम लोगों ने जो आज स्टॉक्स लिए थे अल्टीमेटली परफॉर्म करें Infosys, Mindtree, HCL Tech, Tech Mahindra, TCS, सारे के सारे आईटी सेक्टर में मैंने आप लोगों को बताया था एक अपमूव आने वाला है, एक ब्रेकआउट आने वाला है और आज के trading सेशन के अंदर वो ब्रेकआउट आया और आप लोगों ने डेफिनेटली वो एंजॉयमेंट को एंजॉय करा होगा। Thank you so much guys, अगर आप लोगों ने इस पर ट्रेड लिया होगा एंड मुझे जनरली बहुत ज़्यादा खुशी मिली होगी। तो चलिए बात करते हैं अपने फोर्थ स्टॉक की। फोर्थ स्टॉक है हमारा H S C L, Himadri speciality chemical limited. यहाँ पर आप लोगों को चार्ट पैटर्न से बिल्कुल क्लियर हो रहा होगा कि एक यहाँ पर ट्रायंगल पैटर्न बना है। ट्रायंगल पैटर्न पे आप लोग देख सकते हैं अपर साइड रेजिस्टेंस है एंड बॉटम साइड आप लोगों को मल्टीपल सपोर्ट्स देखने को मिल रहे होंगे। इसका एक क्लियर ब्रेकआउट आज हम लोगों ने trading सेशन के अंदर देखने को मिला है। अब इस पे कैसे ट्रेड करना उसके बारे में बात करते हैं। जब भी एक ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट होता है, एक दोनों, बिकॉज जो अपर रेजिस्टेंस होता है और जो सपोर्ट की लाइन होती है वो दोनों कन्वर्ज कर रही होती है। सो जब एक कन्वर्जेंस एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट आता है तो उसके जो चांसेस होते हैं ऊपर जाने के बहुत तेजी से बढ़ जाते हैं एंड उसकी जो प्रोबेबिलिटी होती है वो ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। अब आप देखेंगे अब हमें ट्रेड कैसे करना पड़ता है। क्या कोई भी कैंडल अगर ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट देती है हम लोग उसी पे ट्रेड कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। हमें देखना चाहिए जो उसका प्रीवियस स्विंग हाई है, इससे ब्रेकआउट से पहले का जो प्रीवियस स्विंग हाई है, अगर वो रेजिस्टेंस की तरफ एक्ट कर रहा है तो हम इस, उसका ब्रेकआउट होने पे ही ट्रेड करना चाहिए। सो मैं आप देख सकते हैं मैंने एक जोन आप लोगों के सामने क्रिएट करा हुआ था। ये जो जोन है इस जोन पे आप देख रहे हैं मल्टीपल बार रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। ये देखिएगा मल्टीपल बार यहाँ रेजिस्टेंस, मल्टीपल बार यहाँ रेजिस्टेंस एंड मल्टीपल बार यहाँ रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। सो यहाँ पर हम लोगों ने कोई भी trading अपॉर्चुनिटी नहीं ली। आज के trading सेशन पे इसने यहाँ पर एक बहुत क्लियर ब्रेकआउट दिया है। स्टॉक का नाम दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, एच एस सी एल का। सो अभी करंट प्राइस है इसका 53.40 का।
हो सकता है शायद ये यहाँ से अब एक ब्रेकआउट बहुत बढ़िया दे दे। सो, मैं इसके जो टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मैं इसके टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ और इसके पर्टिकुलर टारगेट्स। इसके जो पर्टिकुलर टारगेट्स हैं, फर्स्ट टारगेट जिसका होगा वो होगा इसका प्रीवियस स्विंग हाई का, जो कि ये एक रेजिस्टेंस है, यानी कि सिक्सटी फोर रुपीज़ का। अगर मैं सिक्सटी फोर रुपीज़ का परसेंटेज वाइज में बात करूँ तो परसेंटेज वाइज पे जो ये पर्टिकुलर रिटर्न दे सकता है वो दे सकता है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सिक्सटीन परसेंट टू सेवनटीन परसेंट का return. Yes guys, sixteen to seventeen percent का रिटर्न दे सकता है। ऑलमोस्ट वन इस टू टू का risk to reward ratio H S C L के अंदर आपको देखने को मिल सकता है। सो ये एक स्विंग ट्रेड है, आप लोग डेफिनेटली इसे बाय करके चल सकते हैं। एक लॉन्ग टर्म ट्रायंगल पैटर्न का breakout after a good consolidation के बाद एक ब्रेकआउट मिला है। सो यहाँ पर एक अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। डिस्क्लोजर देना चाहूँगा, ये पर्सनली हमारे पास है, एक पर्सनली मेरे पास भी स्टॉक है, तो आप लोग डेफिनेटली इस पर अपनी पोजीशन लेकर चल सकते हैं। Let's move to our last stock. तो हमारा लास्ट स्टॉक है वी गार्ड। वी गार्ड की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप लोगों को क्लियरली दिख रहा होगा, एक मैंने आप लोगों के सामने एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करी है that act as a resistance. अगर आप देखेंगे सो फर्स्ट टाइम रेजिस्टेंस यहाँ पर देखने को मिला, सेकेंड टाइम यहाँ पर, third time, fourth time and fifth time आया है दोबारा स्टॉक उस लेवल पे, और मेरे बहुत ज़्यादातर चांसेस हैं कि यहाँ से एक ब्रेकआउट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पर एक पैटर्न भी फॉर्म हो रहा है, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। इस पैटर्न को हम लोग बोलते हैं आ हेड एंड शोल्डर पैटर्न। ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न होता है एंड इस particular head and shoulder pattern का एक क्लियर ब्रेकआउट हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बहुत जल्दी आ सकता है, यानी कि कल परसों के अंदर अंदर। सो एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न है, इसका एक क्लियर ब्रेकआउट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। करंट प्राइस की बात करूं तो अभी ट्रेड कर रहा है टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे और आप लोग बाय बना सकते हैं टू फिफ्टी थ्री के ऊपर। अगर टू फिफ्टी थ्री के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो आप लोग अपना एक बाय सेटअप बना के चल सकते हैं। एक डिस्क्लोजर देना चाहूँगा, ये स्टॉक हम लोगों ने अराउंड टू फोर्टी थ्री के आसपास भी बाइंग बना रखी है एंड ये स्टॉक मैंने आप लोगों को अपने फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के पब्लिक Telegram Channel पे भी लाइव सेशन पे बता दिया था। सो अगर आप लोगों ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा तो प्लीज़ ज्वाइन कर सकते हैं, मैं वहां पर कुछ अपडेट स्टॉक से रिलेटेड दे देता हूं। एंड गाइस अगर थाउजेंड लाइक्स आते हैं तो कल आप लोग मेरे साथ पूरे टाइम यूट्यूब पे लाइव जुड़े रहेंगे एंड एक्सपायरी को एंजॉयमेंट करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर एक पैटर्न और बन रहा है, कोई बात नहीं, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न तो बन ही रहा है, एक चीज़ और बन रही है। अगर आपको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ, ये देख रहे हैं, ये एक रेंज के अंदर मल्टीपल कंसोलिडेशन है, ये एक रेंज का कंसोलिडेशन प्लस आप देख रहे होंगे कि ये एक फ्लैग पैटर्न है, देख रहे हैं ये एक फ्लैग पैटर्न है, इस फ्लैग पैटर्न का भी ब्रेकआउट आने वाला है इसी लेवल पे। अगर एक ब्रेकआउट आता है ऑलमोस्ट ये यहाँ से पच्चीस से तीस रुपए की मूवमेंट बिना बताए जा सकता है। सो अगर आप लोगों को इस मूवमेंट को कैप्चर करना है तो अपने वॉच लिस्ट के अंदर इसे डेफिनेटली ऐड करके रख सकते हैं।
सो चलिए पांच स्टॉक्स की हम लोगों ने बात कर ली, दो स्विंग ट्रेड है we guard and H S C L, और हमारे पास तीन इंट्राडे के स्टॉक्स हैं। सो चलिए बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी का सेटअप क्या रह सकता है। एंड गाइस इंपॉर्टेंट चीज़ और Instagram पे कल मैंने दो स्टॉक्स बताए थे और वो दो स्टॉक्स आउट परफॉर्म करे हैं। सो अगर आप लोग वो मिस कर चुके हैं तो अभी भी हमारे Instagram पे हमें फॉलो कर सकते हैं एंड उन दो स्टॉक्स का मज़ा उठा सकते हैं जो मैं आज पोस्ट करने वाला हूँ Instagram पे। सो चलिए निफ्टी बैंक निफ्टी के सेटअप की तरफ बढ़ते हैं। सो हम लोग निफ्टी के सेटअप पे आ चुके हैं। यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा कि एक राइजिंग वेज के अंदर निफ्टी काम कर रहा हो ना, 15 मिनट्स टाइम फ्रेम, 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे राइजिंग वेज पे काम कर रहा है। अब राइजिंग वेज में जनरली मैं देखता हूँ कि अगर ब्रेकडाउन आता है तो बहुत अच्छे लेवल्स हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं, मतलब एक अच्छा फॉल इस पे देखने को मिलता है। बट अगर इस पे एक ब्रेकआउट आने के मुझे ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं, क्या रीज़न है? यहाँ पर एक पैटर्न डेवलप हुआ है, मैं पैटर्न आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। देख सकते हैं कि ये भी एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न है एंड uh, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इसका भी एक ब्रेकआउट कल के trading सेशन के अंदर हम लोगों को देखने को मिल सकता है। आप देख रहे हैं कि एक अपर रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन पे एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है। अगर इसका ब्रेकआउट आता है, यानी कि मैं लेवल आपको बता देता हूं, अगर 15,220 के ऊपर ये निकलता है, एक अच्छी बाइंग इसके अंदर देखने को मिल सकती है। 15,320 रुपीस के ऊपर एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अब अगर ये गैप अप खुलता है और गैप अप खुलने पे आप लोगों को वन मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करना है, वन मिनट के टाइम फ्रेम पे देखना है कि दो कैंडल अगर उस लेवल के ऊपर क्लोजिंग नहीं देती है तो आपको ट्रेड नहीं करना है, ठीक है। सो उस तरीके से आप लोग अपना देख सकते हैं। प्लस मैंने एक लाइन ड्रॉ करी हुई है, इस लाइन के अगर ये नीचे जाता है तो एक अच्छी सेलिंग देखने को भी मिल सकती है। सो आपको करना क्या है, मैं इसको हटा देता हूँ कि क्लियर हो जाए। आपको करना है कि अगर ये इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर जाती है, ठीक है, इस लेवल के ऊपर, तो एक रीटेस्ट करके एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है, या फिर अगर इसके नीचे जाती है तो एक रीटेस्ट करके एक अच्छा फॉल देखने को भी मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप देखकर चल सकते हैं, क्योंकि एक राइजिंग वेज है, फॉल होने के चांसेस ज़्यादा हाई हैं। सो आप देख सकते हैं आइदर साइड ब्रेकआउट आएगा, हमने 15 मिनट की एक क्लोजिंग का वेट करना है। जैसे ही हम लोगों को 15 मिनट्स की एक क्लोजिंग मिल जाती है, हम लोग एक ट्रेड लेकर चल सकते हैं। Let's move to bank Nifty. So bank Nifty पे देखते हैं कि किस तरीके से कल उसकी रैली रह सकती है। सो कल एक्सपायरी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक रेंज के अंदर ही कंसोलिडेट कर रहा है, एक रेंज के अंदर भी एक रेंज इसने क्रिएट कर रखा है। सो हमें ट्रेड कैसे करना है, आप देख सकते हैं अगर रेंज के हायर लेवल का एक ब्रेकआउट आता है तो ये अपने अपर रेजिस्टेंस या इसके ऊपर तक जा सकता है, बट अगर रेंज का लोअर लेवल का ब्रेकडाउन आता है तो अपने इन लेवल्स या और नीचे भी ये स्टॉक या इंडेक्स जा सकता है। करंट प्राइस की बात करें तो 34,674 रुपीस पे ट्रेड कर रहा है। अगर ये 15 मिनट की कैंडल 34,620 के नीचे क्लोज होती है तो हमारे नेक्स्ट टारगेट 100 से 200 रुपये नीचे होंगे, ठीक है। 100 से 200 रुपये की रैली आपको डाउन साइड में और देखने को मिल सकती है।
बट अगर ये 34,860 के ऊपर निकलता है, 34,860 के ऊपर निकलता है, तो आप लोग 35,000 और 35,200 रुपीस तक के भी लेवल्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं बैंक निफ्टी के अंदर। अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आज मार्केट जब बंद होने वाली थी, आप लोग अगर इंडिया विक्स को देखेंगे सो एक एक मिनट पे 11% अप, एक एक मिनट पे 11% डाउन आ रहा था इंडिया विक्स। सो बहुत ज़्यादा ही वॉलेटिलिटी थी। हम लोग ने जब देखा था कि बैंक निफ्टी पॉजिटिव से नेगेटिव आ गया था, नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा था। सो वहाँ पर जो भी राइटर्स थे, राइटर्स को सब लोगों को लॉसेस बुक करने को मिल रहे थे एंड उनके जितने भी प्रॉफिट्स थे वो सारे के सारे कट हो गए होंगे। सो हो सकता है कि कल के trading सेशन के अंदर भी दोबारा एक ऐसी वॉलेटिलिटी आ जाए और उस वजह से हमारे प्रीमियम्स पे हम लोगों को लॉसेज होना स्टार्ट हो सकते हैं। सो बहुत क्लियरली और बहुत ही आराम से ट्रेड करेगा। अगर ये एक गैप अप या वॉलेटिलिटी स्टार्ट हुई, अगर इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा तो हम लोग और अच्छे से ट्रेड कर सकते हैं। अगर आइदर साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आएगा तो भी हम ट्रेड कर सकते हैं। बट हमें इंडिया विक्स का और इंटरेस्टिंग वैल्यू आईवी का इंप्लाइड वॉलेटिलिटी का ध्यान रखना पड़ेगा। उसी के बेसिस पे हम लोग अपने कल ऑप्शंस पे ट्रेड ले सकते हैं, वरना हम वो भी मिस कर देंगे। सो, चलिए, thank you so much guys for listening to this listening to this whole video. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है, अगर आप लोगों को हमारी प्रेजेंटेशन पसंद आई है, so please like this particular video. Let's aim for a thousand likes. और अगर थाउजेंड लाइक्स आते हैं तो मैं कल आप लोगों के सामने लाइव आऊंगा यूट्यूब पे अराउंड एट फोर्टी ए एम पे और आप लोगों के साथ मैं जुड़ूंगा। Thank you so much guys, bye bye, have a good day.